Hello everyone, my name is Gaurav. जैसा कि आप सबको पता है, हम यहाँ पर जो चैप्टर नंबर फाइव है, यस, एक्सरसाइज फाइव के बारे में बात कर रहे हैं यहाँ पर, यस। और आज के वीडियो लेक्चर्स के अंदर हम बात करें तो एक्सरसाइज 5.1 के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि आपका कॉम्प्लेक्स नंबर पे बेसिस पे है। अब देखिए, इसके प्रीवियस वाले वीडियो लेक्चर्स के अंदर हमने कॉम्प्लेक्स नंबर के बारे में समझा, हमने यहाँ पे बात करें तो मॉड्यूलस के बारे में समझा, कॉन्जुगेट्स के बारे में समझा, यस, और उसकी कुछ प्रॉपर्टीज के बारे में समझा था। यदि आपने वो नहीं देखा तो प्लीज उसको देख लें, क्योंकि आज के जो क्वेश्चन है वो उन्हीं के बेसिस पे होने वाले हैं। क्लियर? अब देखिए, स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपसे क्या कर रहा है, यहाँ पर बात करें तो लिखा है express each of the complex number given the expression exercise number one to ten in the form of a plus iota b. मतलब यहाँ पर जो भी आपको एक्सप्रेशन दे रखा है उस एक्सप्रेशन को आपको क्या करना है, यहाँ पर बात करें तो a plus iota b के फॉर्मेट में आपको क्या करना है, कन्वर्ट करना है। Yes, a plus iota b के फॉर्मेट में क्या करना है, कन्वर्ट करना है। अब देखिए कैसे करेंगे, जरा यहाँ पर बात समझते हैं। यहाँ पर आपको जो भी एक्सप्रेशन देंगे हम उसके अंदर क्या करेंगे, यूज करेंगे आयोटा स्क्वायर के बारे में, और फिर उसके बाद आपका रिजल्ट निकालेंगे। स्टार्ट करें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के अंदर बात करें तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के बीच में क्या दे रखा है, यहाँ पर इन दोनों नंबर का मल्टीप्लीकेशन दे रखा है। अच्छा, मल्टीप्लीकेशन दे रखा है तो मल्टीप्लीकेशन में मैं बात करूं यहाँ पर तो आप क्या करेंगे, फाइव इंटू माइनस का यहाँ पे बात करूं तो थ्री अपॉन फाइव आयोटा से थ्री अपॉन फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे। फिर उसके बाद मल्टीप्लाई करते हुए क्या करेंगे, यहाँ पर आयोटा इंटू आयोटा से मल्टीप्लाई कर देंगे। क्लियर? उसके बाद बात करें देखिए यहाँ पर, तो देखिए पहले हम क्या करेंगे, इस फाइव से ये फाइव कैंसिल आउट हो गया, फाइव से फाइव कैंसिल आउट हो गया, then आपके पास क्या बच गया, यहाँ पर माइनस का थ्री बन गया, और आयोटा इंटू आयोटा क्या होता है, आयोटा स्क्वायर होता है। यस, आयोटा स्क्वायर मतलब आपके पास बात करें तो वो होता है माइनस वन। यस, और माइनस वन और प्लस का माइनस का थ्री is equal to क्या हो गया आपके पास, ओनली फॉर थ्री। अच्छा, इसको ए प्लस आयोटा बी के फॉर्मेट के अंदर फॉर्मेट के अंदर रखूं तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, three plus, yes, three plus zero iota, three plus क्या लिखेंगे, जीरो आयोटा। जीरो आयोटा मतलब क्या हो गया, जीरो ही हुआ एक तरफ, किसी भी नंबर से जीरो से मल्टीप्लाई करने पे क्या होता है, जीरो ही होता है। Then आपके पास क्या होगा, थ्री प्लस जीरो आयोटा। I think समझ में आ गया होगा किस तरह से करना है। बड़े नेक्स्ट यहाँ पर, नेक्स्ट आपके पास लिखा है आई की पावर यहाँ पे लिखा है नाइन, प्लस साइन के साथ लिखा है आई की पावर आपके पास लिखा है नाइनटीन। यस, अब आपको इसको कन्वर्ट करना है, कर सकते हैं बहुत आसानी से। देखिए आई की पावर नाइन लिखा है, इस नाइन को क्या करा जा सकता है, तो मैं टू टू की फॉर्मेट में लिख सकता हूँ। यस, यहां पे लिखूं तो आयोटा की पावर टू, then उसकी पावर यहां पे लगा देते हैं फोर टू जा एट, तो यहां पे लगा दूं फोर। क्लियर? और उसके बाद बात करूं यहां पर तो आपके पास आयोटा लिख देता हूं, प्लस यहां पे बात करते हैं इस तरह, इस तरह बात करें यहां पर तो देखिए आयोटा की पावर मैं लगा दूं टू एंड उसकी पावर देखिए यहां पर टू नाइन जा एटीन, यस, टू नाइन जा क्या हो गया यहाँ पर एटीन प्लीज। उसके बाद बात करें यहाँ पर क्या लगा सकते हैं आयोटा।
ये क्या किया जरा बात करें यहाँ पर। देखिए फोर टू जा कितना हो गया यहाँ पर? एट हो गया। ए आयोटा की पावर कितनी हुई? एट। एट प्लस कितना हो गया? नाइन। देन यहाँ पे बात करें नाइन टू जा एटीन, एटीन प्लस वन हो गया यहाँ पर, आपके पास बात करें नाइनटीन। इस तरह से लिख सकते हैं। अरे आयोटा की पावर स्क्वायर, आयोटा का स्क्वायर, आयोटा स्क्वायर मतलब क्या होता है यहाँ पर बात करें माइनस का वन होता है। आयोटा स्क्वायर मतलब माइनस का वन और इसका आपके पास है power five four and then iota, then iota square फिर से आपके पास माइनस वन और इसकी पावर आपके पास नाइन, देन फिर से आयोटा हो गया। अच्छा देखिए माइनस साइन के ऊपर पावर है यहाँ पर इवन, देन आपको क्या मिलेगा? प्लस मिलेगा, देन आपको मिला यहाँ पर आयोटा। माइनस पावर के ऊपर है आपके पास पावर और, देन आपको मिलेगा माइनस का वन, यस, तो यहाँ पे मिला माइनस का वन, देन आपके पास मिला यहाँ पर आयोटा। क्लियर? ये आपके पास क्या है, यहाँ पे बात करें आयोटा है, देन आपके पास बात करूँ प्लस की जगह हो गया minus and then iota, iota minus iota हो गया आपका जीरो, तो इसका फाइनल आंसर कितना आ गया यहाँ बात करें जीरो है। मतलब ये आपका जो फॉर्मेट लिखा ना, ये क्या लिखा हुआ है यहाँ पे बात करें जीरो लिखा हुआ है। क्लियर समझ आया यहाँ पर? देखिए मैं फिर से बता देता हूँ, आयोटा स्क्वायर, देन आपके पास फोर टू जा एट, देन आपके पास नाइन टू जा एटीन, यस, और उसके बाद देखिए आयोटा आगे, आयोटा आगे, देन आपके पास फाइनल आंसर। अच्छा इसको यदि लिखना हो तो क्या लिखेंगे, zero plus zero iota, yes, ये लिखेंगे आप। आई थिंक समझ में आ गया होगा किस तरह से करना है। बड़े आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या लिखा है जरा बात करें तो आयोटा की पावर इन्होंने लगा दी है यहाँ पर माइनस का थर्टी नाइन लगा दी है। यस, आयोटा की पावर क्या लगा दी है, माइनस का थर्टी नाइन लगा दी है। अब माइनस का थर्टी नाइन लगाए, माइनस का फोर्टी नाइन लगाए, कुछ भी लगाए, हमको क्या फर्क पड़ता है? यस, हमें तो बस पावर से मतलब है। यदि ये लिखा हुआ भी है ना तो आप क्या लिखेंगे, वन अपॉन क्या लिखेंगे, आयोटा की पावर थर्टी नाइन, कोई बात नहीं, ऐसे लिख दीजिए। अब आयोटा की पावर थर्टी नाइन लिखा हुआ है तो अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ थर्टी एट, यस बात करूं यहाँ पर थर्टी एट आपको मिलेगा एक अलग आपको, और थर्टी एट को मैं यहाँ पर डिवाइड बाय टू करता हूँ तो देखिए टू वन जा टू हो गया, यस, देन आपके पास एटीन आ गया, टू नाइन जा एटीन, यस, नाइनटीन टू जा कितना हो गया थर्टी एट आपके पास हो गया। तो यहाँ पे बात करें तो आयोटा की पावर देखिए यहाँ पे क्या करता हूँ, आपके पास ऊपर तो वन है आपके पास, तो ये वन हो गया, देन आयोटा स्क्वायर की पावर मैं कर देता हूँ यहाँ पर नाइनटीन, देन बात करूँ यहाँ पर एक और आयोटा लगा देता हूँ, यस, नाइनटीन टू जा कितना हो गया यहाँ बात करें थर्टी एट, थर्टी एट प्लस कितना हो गया यहाँ पर बात करें थर्टी नाइन, क्लियर। अच्छा आयोटा स्क्वायर मतलब माइनस वन, देन आपके पास यहाँ पर क्या आएगा वन अपॉन क्या आएगा माइनस का वन आएगा, और उसकी पावर क्या आएगी नाइनटीन आएगी, देन आपके पास क्या आएगा आयोटा आएगा, क्लियर। एंड बात करें यहाँ पर तो देखिए यहाँ पर आपके पास क्या हो रहा है, आपके पास माइनस साइन की पावर क्या है ऑड है, माइनस साइन की पावर ऑड है, देन आपके पास नंबर क्या आएगा ऑड आएगा। तो यहाँ से आपके पास क्या हुआ, यहाँ बात करें माइनस का आपके पास हो गया आयोटा, यस माइनस का हो गया आयोटा। अब देखिए यहाँ पर आयोटा मुझे नीचे पसंद नहीं है डिनोमिनेटर के अंदर, तो मैं इसको ऊपर लेके जाऊंगा, तो ऊपर कैसे लेके जा सकता हूं, देखिए यहाँ पर आयोटा मल्टीप्लाई करता हूं और यहाँ पे भी आयोटा क्या करता हूं मल्टीप्लाई करता हूं, कर सकता हूं, दोनों कैंसिल आउट होकर जीरो बन जाएंगे। Iota into iota, iota square क्या होता है माइनस वन हो जाता है, देन नीचे की तरफ क्या बन गया, यहाँ पर माइनस ऑलरेडी है, माइनस वन ऑलरेडी बन गया, देन आयोटा आपके पास रह गया।
क्लियर। अच्छा माइनस वन और माइनस वन माइनस हो गया प्लस, तो ये हट जाओ यहाँ पर, पीछे क्या बच गया आपके पास यहाँ पर आयोटा रह गया। क्लियर, पीछे क्या रह गया आपके पास यहाँ पर आयोटा। I think clear समझ आ गया होगा। इसका आंसर क्या आने वाला है, तो इसका आंसर आप क्या लिखेंगे, सिंपल सा यहाँ पर जीरो प्लस आपके पास यहाँ पर देंगे आयोटा। यस, जीरो प्लस क्या देंगे आयोटा। क्लियर समझ आ गया यहाँ पर, इस तरह से रिजल्ट निकाला जा सकता है। चले नेक्स्ट, देखिए नेक्स्ट क्या कह रहा है यहाँ पर, नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन ये रहा। ओके, अब देखिए यहाँ पर देखिए सॉल्व करते हैं इसको, पूरा फॉर्मेट में मुझे सॉल्व करना पड़ेगा। देन बात करूँ देखिए three into seven, seven three जब बात करें तो हो गया ट्वेंटी वन। देन बात करूँ यहाँ पे प्लस साइन के साथ आयोटा की पावर, आयोटा इंटू कितना हो गया यहाँ बात करें ट्वेंटी वन हो गया। ओके, ये भी हो गया थ्री इंटू सेवन, आयोटा यहाँ पर ट्वेंटी वन हो गया। देन प्लस साइन लगेगा और यहाँ पर देखिए आयोटा इससे मल्टीप्लाई होगा तो सेवन आयोटा आपको मिलने वाला है। देन यहाँ पर इससे मल्टीप्लाई होगा तो प्लस और माइनस माइनस हो जाएगा और यहाँ पर जाएगा सेवन। क्यों हुआ जरा देखिए, तो ये आयोटा और ये आयोटा मल्टीप्लाई हो गया, आयोटा की आयोटा स्क्वायर बनेगा, आयोटा स्क्वायर क्या होता है माइनस वन होता है, तो ये माइनस सेवन हो गया। क्लियर। अब देखिए क्या रिजल्ट मिल रहा है जरा देखिए यहाँ पर ट्वेंटी वन में से मैं माइनस कर रहा हूँ सेवन को, तो ट्वेंटी वन में से माइनस किया सेवन को, देन आपके पास हो गए यहाँ पर बात करें तो ये हो गया फोर्टीन। यस, कितना हो गया यहाँ पर बात करें फोर्टीन हो गया। देन बात करूँ यहाँ पर इसकी तरफ तो यहाँ पर देखिए प्लस साइन आएगा, देन यहाँ पर कितना होगा देखिए यहाँ ट्वेंटी एट आपके पास क्या होगा आयोटा आ जाएगा और ये आपका फाइनल आंसर हो जाएगा fourteen plus twenty eight iota. Clear. बड़े नेक्स्ट यहाँ पर देखिए नेक्स्ट क्या कह रहा है जरा बात करें, नेक्स्ट आपके पास ये रहा लिखा है यहाँ पर देखिए वन माइनस आयोटा, फिर उसका लगा माइनस और माइनस अंदर से मल्टीप्लाई करते हुए चलना है, तो ये माइनस और ये माइनस हो गया यहाँ पे प्लस, तो ये हो गया प्लस का वन हो गया यहाँ पर, देन माइनस हो गया और यहाँ पे लिख गया सिक्स आयोटा, देन क्या होगा minus plus minus and six iota. Clear. ये प्लस का वन और ये प्लस का वन, अच्छा ये भी वन ही है आपके पास यहाँ पर, तो ये वन और वन कितना हो गया यहाँ बात करें टू, देन माइनस आएगा और यहाँ पर हो जाएगा फाइव सिक्स और वन हो गया यहाँ पर सेवन, तो ये हो गया सेवन आयोटा और ये आपके पास क्या हो गया फाइनल आंसर हो गया। आई थिंक क्लियर समझ में आ गया होगा। क्लियर। बढ़े आगे नेक्स्ट, नेक्स्ट आपके पास ये रहा। ओके, अब देखिए कैसे करना है जरा बात करें तो देखिए यहाँ पे देखिए वन अपॉइंट फाइव लिखा हुआ है। देन बात करूं यहाँ पर देखिए आ, इसको मैं आयोटा का एक तरफ लेके जा रहा हूँ और बगैर एक काम करते ओपन करते पहले, तो प्लस आपके पास बात करूँ टू अपॉइंट फाइव आयोटा लिख देता हूँ यहाँ पर, देन माइनस साइन के साथ आपके पास फोर है और देन माइनस साइन के साथ यहाँ पर बात करें फाइव पॉइंट टू आयोटा है। क्लियर। माइनस ओपन होगा तो ये प्लस है तो माइनस में, ये प्लस है तो माइनस में। अब क्या करें ये दोनों एक तरफ लेके आए, ये दोनों एक तरफ लेके चले, तो यहाँ पर आप आ रहा है वन अपॉइंट फाइव माइनस का फोर आ रहा है, देन प्लस साइन के साथ बात करूँ यहाँ पर two upon five and minus sign के साथ बात करूँ फाइव पॉइंट टू और मैंने आयोटा को क्या ले लिया बाहर ले लिया। क्लियर। ऐसा कर सकता हूँ मैं, क्यों कर सकता हूँ जरा बात करें, देखिए टू अपॉइंट फाइव और फाइव पॉइंट टू को बाहर ले लिया, आयोटा बाद में मल्टीप्लाई करवा देंगे। ओके, अब जरा बात करें यहाँ पर तो यहाँ पे मेरे पास एलसीएम आ गया फाइव और यहाँ पे बात करें देखिए फाइव फोर जा हो गया ट्वेंटी ट्वेंटी माइनस वन हो गया आपके पास यहाँ पर नाइनटीन तो ये हो गया माइनस का नाइनटीन फिर उसके बाद बात करूँ प्लस साइन आएगा देन यहाँ पर रिज़ल्ट कितना आ रहा है जरा देखें यहाँ पर तो यहाँ पे हो गया फाइव टू जा, यहाँ पर बात करें टेन फाइव टू जा कितना हो गया यहाँ पर टेन हो गया। फाइव वन जा फाइव फाइव टू जा टेन टू टू जा हो गया आपके पास फोर एंड माइनस साइन के साथ बात करूँ यहाँ पर तो यहाँ पर हो गया five then five into five twenty five yes twenty five twenty five minus four करेंगे तो आपके पास कितना हो रहा है जरा बात करें तो ट्वेंटी फाइव माइनस फोर हो गया यहाँ पर ट्वेंटी वन तो ऊपर हो गया ट्वेंटी वन यस ऊपर कितना हो गया यहाँ बात करें ट्वेंटी वन यस और नीचे की बात करें तो फाइव टू कितना हो गया टेन और पीछे का लग गया आपके पास आयोटा देन आपके पास माइनस साइन आया था तो ये भी हटाइए प्लस और यहाँ लगाएँगे माइनस क्योंकि देखिए यहाँ पर फाइव फाइव से कितना हो गया ट्वेंटी फाइव टू टू हो गया four five five twenty five minus four करेंगे तो नाइनटी ट्वेंटी वन आ जाएगा। क्लियर ये आपके पास क्या हो गया फाइनल आंसर और ये आपके पास वैसे भी आपके पास देखिए यहाँ पर ए प्लस आयोटा बी के फॉर्मेट लिखा है, यदि आप माइनस साइन बाहर लेते हैं तो। क्लियर आई थिंक क्लियर समझ में आ गया होगा किस तरह से करना है। ओके बढ़े हैं यहाँ पर नेक्स्ट देखिए नेक्स्ट ऊपर बढ़े। नेक्स्ट आपके पास ये रहा। यस अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं। सबसे पहले मैं बात करूँ, देखिए यहाँ पे लिखा मैंने one upon three then plus यहाँ पे लिखा सेवन अपॉन यहाँ बात करूँ। यस क्या लिखा है यहाँ पर? Seven upon three iota then बात करूँ यहाँ पे प्लस साइन के साथ क्या लिखा है फोर देन प्लस यहाँ पे लिखा है वन अपॉन यस यहाँ पे लिखा है वन अपॉन यहाँ पर बात करें थ्री आयोटा देन आपके पास बात करें, देखिए माइनस साइन मल्टीप्लाई होगा तो ये माइनस और ये माइनस मल्टीप्लाई होगा, क्या देगा? प्लस देगा। तो यहाँ पे हो गया प्लस साइन के साथ यहाँ पर फोर अपॉन थ्री देन यहाँ पे plus minus minus and then आपके पास आएगा आयोटा क्लियर ये इस तरह से बनने वाला है। ओके अब आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। तो जो भी आपके पास रियल नंबर है उनको एक तरफ़ ले लेते हैं। तो देखिए ये आपके पास वन अपॉन थ्री लिया मैंने एक तरफ़ देन आपके पास प्लस फोर लिया एक तरफ़ देन यहाँ पे लिया मैंने प्लस साइन के साथ फोर अपॉन थ्री ये हमारे पास एक हो गया। देन बात करूँ यहाँ पे प्लस साइन के साथ यहाँ पर आपके पास हो गया seven upon three yes seven upon three then यहाँ पे बात करूँ plus one upon three then यहाँ पे बात करूँ तो आपके पास हो गया माइनस का वन यस ये माइनस वन आयोटा है ना, ये देखिए यहाँ पर। ओके और इसके लिए ब्रैकेट बना लेते हैं और ये लिख लेते हैं आयोटा। अब जरा सॉल्व करें यहाँ पर तो यहाँ पर एलसीएम कितना आने वाला है? थ्री आने वाला है। थ्री एलसीएम आ गया थ्री देन बात करूँ यहाँ पे वन देन फोर थ्री जाके बात करूँ तो यहाँ पे हो गया twelve okay twelve plus one plus आपके पास क्या आएगा? यहाँ पे बात करें फोर आ जाएगा। ओके और यहाँ पे देखिए रिज़ल्ट कितना आ रहा है यहाँ पर four one five five six seven मतलब आप क्या हो गया यहाँ पर बात करें seventeen upon three plus sign लगेगा। देन एलसीएम की बात करूँ इधर तो, तो इधर भी आएगा थ्री देन इधर थ्री आएगा तो देखिए यहाँ पर क्या आ रहा है सेवन आएगा प्लस वन आएगा देन माइनस का क्या आएगा थ्री आएगा। सेवन प्लस वन कितना होगा यहाँ पर बात करें एट एट माइनस थ्री करेंगे तो आपके पास कितना आ रहा है जरा देखें यहाँ पर तो आ रहा है फाइव।
ओके तो यहाँ पर रिज़ल्ट कितना आएगा? फाइव तो ये आएगा फाइव एंड then आपके पास लग जाएगा आयोटा क्लियर ये रिज़ल्ट हो गया। आई थिंक क्लियर समझ में आ गया होगा किस तरह से करना है। ओके बड़े नेक्स्ट यहाँ पर। नेक्स्ट बढ़ते हैं। तो लिखा है इस बार माइनस वन आयोटा की पावर लिखा है फोर यस क्या लिखा है यहाँ पर? वन माइनस आयोटा की पावर आपके पास क्या लगा रखा है यहाँ पर? फोर लगा रखा है। ओके अब पावर फोर की तो मुझे आती नहीं है यहाँ पर। यस पावर फोर का जो यहाँ बात करें आइडेंटिटी जो है, वो मुझे नहीं आती है। तो आप क्या कर सकते हैं? तो इसका सिंपल सा इलाज आप यहाँ पे कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं जरा बात करें यहाँ पर। मैं इसको लिख सकता हूँ वन माइनस आयोटा और इसका स्क्वायर और इस पूरे का फिर से लगा दूँगा स्क्वायर। यस इसका स्क्वायर फिर लगा दूँगा इस पूरे का स्क्वायर। अच्छा देखिए वन माइनस आयोटा का स्क्वायर खोल सकते हैं अपन यहाँ पर और रिज़ल्ट निकाल सकते हैं। देखिए कैसे निकालेंगे। ये लिखा है ए माइनस बी का होल स्क्वायर और ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है यहाँ बात करें तो हो जाता है आपका ए स्क्वायर देन आपके पास यहाँ पर माइनस साइन के साथ टू ए एंड आपके पास यहाँ पर बी मतलब आयोटा देन प्लस आपके पास होगा यहाँ पर आयोटा का होल स्क्वायर और इस पूरे के ऊपर लगा रखा है मैंने स्क्वायर। क्लियर ये आपके पास है। अच्छा देखिए यहाँ पे बात करें, देखिए वन का स्क्वायर वन हो जाता है देन यहाँ पे माइनस साइन के साथ यहाँ पर टू आयोटा मिल जाएगा। आयोटा स्क्वायर मतलब हो जाता है फिर से minus one then minus one यहाँ पर आ जाएगा। क्लियर और इस पूरे का क्या लगा रखा है? स्क्वायर लगा रखा है। वन माइनस वन हो गया zero then minus two iota मिलेगा अपन को यहाँ पर। देन यहाँ पे क्या मिला? माइनस साइन के साथ टू आयोटा मिला और इसका क्या लिखा है? यहाँ पर होल स्क्वायर। देखिए माइनस का स्क्वायर मतलब प्लस हो गया, टू का स्क्वायर फोर हो गया, आयोटा का फिर से क्या हो गया? माइनस वन हो गया। आयोटा का क्या हो गया? माइनस वन। तो यहाँ पे मुझे क्या मिलेगा? फोर मिलेगा, देन आयोटा का मतलब माइनस वन मतलब माइनस का फोर मिला। क्लियर? और इसको यहाँ पे लिखूं तो क्या लिखेंगे? ज़ीरो आयोटा लिख देंगे। क्लियर? ये आपके पास फाइनल आंसर होता है। माइनस का स्क्वायर प्लस टू का square four, iota square minus one, then minus one आगे एंड फोर पीछे। क्लियर हो गया यहाँ पर? इस तरह से आप रिज़ल्ट निकाल सकते हैं। चलो नेक्स्ट यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चले। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है जरा देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा, लिखा है यहाँ पर वन अपॉन थ्री प्लस यहाँ बात करूँ थ्री आयोटा, देन इसकी पावर आपके पास लगा रखी है क्यूब। अच्छा क्यूब का तो हमें आइडेंटिटीज आती है तो हम वो लगा सकते हैं डायरेक्टली। देखिए क्या लगाएँगे यहाँ पर बात करें, देखिए वन अपॉन थ्री का होल क्यूब आएगा सबसे पहले, देन उसके बाद प्लस साइन है तो प्लस ही आएगा, देन थ्री आएगा, देन बात करूँ यहाँ पर वन अपॉन थ्री का आपके पास बात करें होल स्क्वायर एंड इंटू आपके पास क्या होगा थ्री आयोटा आ जाएगा। क्लियर? देन बात करूँ यहाँ पे प्लस साइन के साथ यहाँ पर लिखूँ थ्री, देन आपके पास वन अपॉन थ्री आएगा एंड देन बात करूँ यहाँ पर थ्री आयोटा का क्या लगाएँगे होल स्क्वायर लगा देंगे, देन प्लस साइन के साथ बात करूँ यहाँ पर तो थ्री आयोटा का लगाएँगे यहाँ पर whole cube. Clear? One upon three का मतलब कितना हो गया यहाँ बात करें, थ्री का होल क्यूब कितना हो गया ट्वेंटी सेवन। यस कितना हो गया ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री नाइन, नाइन थ्री जगह बात करें तो हो गया ट्वेंटी सेवन। ओके यहाँ बात करें तो देखिए यहाँ पर बात करें, देखिए यहाँ पे स्क्वायर होगा एंड यहाँ पे भी स्क्वायर है, थ्री इंटू थ्री, थ्री का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर कैंसिल आउट, तो प्लस आपको क्या मिलेगा यहाँ पर आयोटा। क्लियर? ओके, अब जरा बात करते हैं प्लस साइन के साथ यहाँ बात करें, यहाँ पे देखिए ये थ्री और ये थ्री कैंसिल आउट हो गया, और थ्री का स्क्वायर की बात करूँ तो थ्री का स्क्वायर क्या होता है नाइन, और आयोटा स्क्वायर क्या होता है माइनस वन। तो यहाँ पर आपके पास देखिए यहाँ पर लग जाएगा माइनस का सात हो गया नाइन, माइनस के साथ क्या हो गया नाइन हो गया। क्लियर? थ्री का स्क्वायर क्या हो गया nine, then iota square minus one, तो माइनस और प्लस हो गया माइनस, देन माइनस का नाइन। क्लियर? अच्छा उसके लिए बात करते हैं, उसके लिए बात करें तो देखिए प्लस साइन के साथ ट्वेंटी सेवन तो आने वाला ही है। देन देखिए आयोटा स्क्वायर क्या होता है माइनस वन होता है, और यहाँ पे आयोटा क्यूब लिखा हुआ है, आयोटा क्यूब लिखा है, तो आयोटा स्क्वायर और यहाँ पे लिख देता हूँ आयोटा, देन आपका आयोटा स्क्वायर क्या होता है minus one, then minus one and into आपके पास हो गया आयोटा, तो आपके पास क्या मिला आयोटा। क्लियर? यस, थोड़ा सा यहाँ पे बात करें तो इस तरह से रिजल्ट निकाल सकते हैं। तो आपके पास क्या होगा माइनस का आयोटा आएगा, क्या आएगा माइनस का आयोटा। अब माइनस का आयोटा आ रहा है यहाँ पर, तो माइनस का क्या आएगा ट्वेंटी सेवन आयोटा आएगा, माइनस साइन के साथ क्या आएगा ट्वेंटी सेवन क्या आएगा, यहाँ पर बात करें आयोटा आएगा। क्लियर? अब रिजल्ट निकाले और तो यहाँ पर देखिए ये ट्वेंटी सेवन है और यहाँ पे देखिए नाइन है, तो ये हो गया one upon twenty seven, one upon क्या हो गया ट्वेंटी सेवन माइनस क्या हो गया नाइन। देन बात करूं यहाँ पर देखिए प्लस और ये हो गया माइनस, देन माइनस साइन के साथ यहाँ पर कितना आएगा, यहाँ पे आएगा twenty six iota, yes twenty six iota. Clear? और इसे आप सिंप्लीफाई कर सकते हैं, एलसीएम लेके, मैं एलसीएम लेके करूँ यहाँ पर तो कितना आ रहा है जरा देखें, करूँ यहाँ पर तो क्या आ रहा है जरा देखें यहाँ पर, तो माइनस साइन के साथ आ रहा है टू फोर टू अपॉन कितना आ रहा है यहाँ बात करें ट्वेंटी सेवन, और यहाँ पे माइनस साइन के साथ कितना आ रहा है ट्वेंटी सिक्स आयोटा। क्लियर? ये रिजल्ट आ रहा है। क्लियर समझ आ गया यहाँ पर। चलो नेक्स्ट यहाँ पर, चलो नेक्स्ट यहाँ पर तो देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या कह रहा है जरा देखें, तो लिखा है minus two minus one upon three upon iota का होल क्यूब लिखा है। क्लियर? अच्छा देखिए ए प्लस ए माइनस बी का होल क्यूब लिखा है एक तरीके से, तो मैं काम करता हूँ माइनस बाहर ले लेता हूँ ताकि प्रॉब्लम नहीं रहे आपको यहाँ पर। तो मैंने माइनस बाहर ले लिया, माइनस बाहर लिया, देखिए माइनस की पावर होल क्यूब हो गई और माइनस की पावर ऑड है तो क्या होगा माइनस बाहर आ जाएगा, देन माइनस आपको देखिए। नेक्स्ट बात करूँ यहाँ पर तो नेक्स्ट आपके पास रह गया है two plus one upon three iota, one upon three आपके पास क्या हो गया आयोटा, देन आपके पास बन गया होल क्यूब। क्लियर? ओके, अब जरा बात करते हैं यहाँ पर, तो ये आपके पास क्या है ए प्लस बी आयोटा आपका लिखा है यहाँ पर, इसका होल क्यूब लिखा है, तो इसका होल क्यूब आपका सिंपली सॉल्व कर सकते हैं। देन देखिए आपका देखिए माइनस साइन को तो आप एक बाहर लेके चलिए, यस मैं काम करता हूँ यहाँ पर माइनस साइन को बाहर लेके ही चलता हूँ एंड आगे चले यहाँ पर, तो देखिए सबसे पहले आपका पास आएगा टू का होल क्यूब आएगा, देन प्लस आपके पास आएगा थ्री इंटू आपके पास बात करें टू का स्क्वायर और यहाँ पे multiply one upon three and then iota आने वाला है, देन प्लस साइन के साथ बात करूँ यहाँ पर थ्री, देन यहाँ पे आएगा टू, देन यहाँ पर आएगा वन अपॉन थ्री आयोटा का पावर आपके पास हो जाएगा होल स्क्वायर। क्लियर? फिर आ जाएगा प्लस वन अपॉन आपके पास बात करें थ्री आयोटा की पावर आपके पास हो गया यहाँ पर होल क्यूब। क्लियर? ये आपके पास हो गया। ओके, अब चले यहाँ पर देखिए माइनस साइन आगे जाएगा, टू का होल क्यूब की बात करें तो टू का होल क्यूब आपके पास कितना हो गया यहाँ पर बात करें एट हो गया, प्लस अब देखिए यहाँ बात करें तो ये थ्री और ये थ्री कैंसिल आउट हो गया और टू का स्क्वायर हो गया आपके पास यहाँ पर फोर, तो टू का स्क्वायर हो गया फोर, देन आपके पास हो गया आयोटा।
प्लस साइन के साथ बात करता हूँ यहाँ पर। देखिए यहाँ पे बात करूँ, ये एक थ्री और एक थ्री यहाँ से कैंसिल आउट हो जाएगा, थ्री का स्क्वायर है तो थ्री यहाँ पे बच जाएगा, देन यहाँ पे टू अपॉन थ्री हो जाएगा, तो ये हो गया टू अपॉन थ्री और आयोटा स्क्वायर कितना हो गया माइनस वन, तो ये हो गया आपके पास यहाँ पर माइनस वन और यहाँ पे हो गया टू अपॉन थ्री, देन आपके पास हो गया यहाँ पर केवल इतना ही। और उधर बात करें यहाँ पर तो देखिए प्लस की जगह आपके देखिए यहाँ पर हो जाएगा आयोटा क्यूब है ना, आयोटा क्यूब कितना हो गया यहाँ बात करें तो माइनस का आयोटा, देन आपके पास क्या होगा माइनस का वन अपॉन यहाँ बात करें ट्वेंटी सेवन क्या हो जाएगा यहाँ पर आयोटा हो जाएगा, ये आपके पास हो जाएगा। ओके, ये नंबर और ये नंबर है, यहाँ पर ये दोनों आयोटा से है, देखिए ये नंबर और ये नंबर है, तो यहाँ पर आपके पास क्या हो गया जरा बात करें तो यहाँ पर माइनस साइन आएगा, देन यहाँ पर एलसीएम कितना हो गया थ्री, एलसीएम थ्री हो गया, तो यहाँ पर देखिए एलसीएम हो गया थ्री, देन यहाँ बात करें एट थ्री जा, ये हो गया twenty four, twenty four minus two करेंगे तो कितना हो गया ट्वेंटी टू, तो ये हो गया आपके पास कितना हो गया ट्वेंटी टू हो गया, क्लियर। और विद नेगेटिव साइन आएगा यहाँ, पॉजिटिव साइन आएगा यहाँ पर, क्योंकि आपके पास तो नेगेटिव वैल्यू छोटी है, क्लियर। और यहाँ बात करें तो फोर माइनस वन ट्वेंटी सेवन यहाँ बात करें आयोटा, देखिए इससे पहले भी हमारे पास क्या आया था जरा बात करें यहाँ पर, तो इसका रिजल्ट तो यहाँ पर आपके पास क्या आएगा जरा देखें, यहाँ पर इन दोनों को यहाँ पर कैलकुलेशन करेंगे, फोर आयोटा और माइनस का वन पॉइंट ट्वेंटी सेवन आयोटा से करेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा माइनस का वन जीरो सेवन यस और डिवाइड बाय ट्वेंटी सेवन का आएगा ट्वेंटी सेवन आयोटा आ जाएगा, यस कितना होगा ट्वेंटी सेवन आयोटा आ जाएगा, क्लियर। और ये आपका फाइनल आंसर हो गया। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं यहाँ पर A plus A plus B iota के रूप में लिख सकते हैं, क्लियर हो गया। चले नेक्स्ट यहाँ पर, तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है जरा देखें, तो चले नेक्स्ट यहाँ पर देखिए नेक्स्ट क्या निकालना है, find the multiply inverse of the each of the following complex number given the exercise 11 to 13। 11 to 13 आपका जितने भी क्वेश्चन दे रखे हैं उनके मल्टीप्लाई इनवर्स निकालना है। अच्छा मल्टीप्लाई इनवर्स की बात करूं तो मल्टीप्लाई इनवर्स क्या होता है जरा बात करें तो जेड इनवर्स निकालना है। अब जेड इनवर्स निकालने के लिए जो तरीका है आप यहाँ पे क्या करेंगे, वन अपॉन यहाँ ये जेड दे रखा है तो यहाँ पे वन अपॉन जेड लिखेंगे, देन आप क्या करेंगे रेशनलाइजेशन करेंगे, देन ऊपर जाएंगे, देन फाइनल आंसर निकालेंगे, बहुत ही लंबा प्रोसेस। यस, इसके बजाय आप यहाँ पर ये लगा सकते हैं, हमें ये पता है कि आपके पास क्या होता है Z, Z bar, Z into Z bar, modulus of the Z का आपके पास क्या होता है होल स्क्वायर होता है, clear. Z into Z bar equal to modulus of the Z square का होल स्क्वायर होता है। अच्छा देखिए यहाँ पे बात करें जरा, यहाँ बात करें कि आप जेड इनवर्स कैसे निकाल पाएंगे यहाँ पर, तो देखिए जेड बार आपके पास ये रहा एंड ये आपके पास यहाँ पे डिवाइड करता हूँ जेड स्क्वायर से, देन यहाँ पे लगा देता हूँ जेड इनवर्स। ये क्या कर दिया सर आपने, देखिए ये जेड है, ये इस तरफ ले गया और ये इस तरफ ले गया, डिवाइड कर सकते हैं, ये इसको इस तरफ ले गया, देन यहाँ पे वन अपॉइंट जेड आ गया, वन अपॉइंट जेड को क्या लिख सकते हैं जेड इनवर्स। तो जेड इनवर्स निकालने का सिंपल सा तरीका मुझे मिल गया है कि आप क्या करें, जेड इनवर्स निकालना आपको यहाँ पर, मतलब मल्टीप्लाई इनवर्स निकालना आपको यहाँ पर, तो आप क्या करें यहाँ पर जेड का बार कर दे, जेड बार मतलब आप क्या करें जेड का आप क्या करें यहाँ पर बात करें कॉन्जुगेट ले लें, जेड का कॉन्जुगेट ले लें और जेड का क्या करें मॉडुलस करके इसका स्क्वायर कर दें, मतलब आप क्या करें मॉडुलस का स्क्वायर कर दें, क्लियर। तो फाइनल आपको समझ आ गया होगा, ओके। और यहाँ पे बात करूँ तो आप जेड इनवर्स का डायरेक्ट क्या लिखेंगे, Z inverse is equal to modulus Z bar upon modulus of the Z का होल स्क्वायर। यस, अब देखिए क्वेश्चन क्या है जरा बात करें तो क्वेश्चन है फोर माइनस थ्री आयोटा। यस, क्या है आपका फोर माइनस थ्री आयोटा।
अब मुझे क्या निकालना है, जेड इनवर्स निकालना है, तो क्या निकालेंगे यहाँ पर देखिए फोर प्लस आपके पास क्या होगा थ्री आयोटा, मतलब इसका आयोटा का रिवर्स करना है। देन अब मुझे मॉडुलस का स्क्वायर, मॉडुलस का स्क्वायर मतलब आपके पास बात करूं यहाँ पे फोर का स्क्वायर हो गया आपका सिक्सटीन, माइनस माइनस हो गया प्लस, देन आपका थ्री का स्क्वायर कितना हो गया नाइन। और बात करूं यहाँ पर तो क्या हो गया four plus three iota, four plus three iota, और इन दोनों का एडिशन करेंगे तो कितना हो गया ट्वेंटी फाइव। यस, ये आपका फाइनल आंसर हो गया। तो निकला ना बहुत जल्दी आंसर, नहीं तो आप क्या करते हैं यहाँ पर, आप क्या करते हैं वन अपॉइंट जेड करते हैं, देन आपके पास क्या करते हैं उसका क्या करते हैं आप यहाँ पर, यस वन अपॉइंट जेड करके रेशनलाइजेशन करते हैं, रेशनलाइजेशन करने के बाद भी आपका यही आंसर आता। इससे बड़े पहले ही लिख लीजिए ना आप ये आंसर। यस, चलो नेक्स्ट यहाँ पर देखिए, नेक्स्ट क्या है आपके पास बात करें तो नेक्स्ट आपके पास यहाँ पर तो आपके पास लिखा है आपको जेड इनवर्स निकालना है, जेड इनवर्स निकाल लीजिए, इसका रिवर्स कीजिए तो root of five, yes root of five minus sign के साथ क्या लगाया आपने थ्री ऑफ आयोटा, यस ये आपके पास है जेड, आप क्या लगाएंगे जेड बार लगाएंगे पहले, मतलब आपका कॉन्जुगेट लगाएंगे, देन डिवाइड के अंदर उसका क्या करेंगे यहाँ पर कर देंगे, यहाँ पर स्क्वायर कर देंगे, मतलब यहाँ बात करें फाइव का स्क्वायर कितना हो गया, बात करें फाइव, रूट फाइव का स्क्वायर फाइव, देन प्लस आएगा, देन थ्री का स्क्वायर कितना हो गया यहाँ पर नाइन, और इसका क्या करना है मॉड जेड का स्क्वायर, मॉड जेड मतलब इसका स्क्वायर रूट, देन आपका स्क्वायर होगा तो ये इसको यहीं छोड़ दो। मॉड ऑफ जेड कितना होता है यहाँ बात करें रूट ऑफ फाइव का आपके पास क्या होगा होल स्क्वायर, देन आपके पास यहाँ होगा थ्री का होल स्क्वायर, देन आपके पास रूट, देन आपके पास इसका स्क्वायर, देन आपके पास यहाँ पर स्क्वायर से मैंने स्क्वायर रूट हटा दिया और डायरेक्ट आंसर लिख दिया। क्लियर। अच्छा देखिए यहाँ पर बात करें क्या रिजल्ट निकला है जरा देखें तो root of five minus three iota upon में बात करूं फाइव नाइन और फाइव कितना हो गया फोर्टीन, तो ये हो गया आपके पास fourteen. Clear, right answer, simple simple question. चलो नेक्स्ट यहाँ पर लिखा है आपके पास thirteen question minus iota, minus iota लिखा है आपके पास यहाँ पर, माइनस आयोटा है आपके पास। अब क्या करें सर, माइनस आयोटा कभी निकाल सकते हैं, इसका तो निकालना बहुत इजी है यार, जेड लिखो यहाँ पर, जेड इनवर्स करना है यहाँ पर, तो ये क्या होगा वन अपॉन माइनस आयोटा हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा। अब क्या करें आयोटा से मल्टीप्लाई, आयोटा से divide, clear. Then iota iota, iota square minus one, minus one और माइनस माइनस वन और माइनस हो गया प्लस वन, देन आपके पास हो गया यहाँ पर सिंपल सा आयोटा, सिंपल सा क्या हो गया आयोटा। आप एक और तरीके से भी कर सकते थे, कैसे, देखिए जेड इनवर्स लिखा है यहाँ पर, इसका मुझे करना है कॉन्जुगेट, तो कॉन्जुगेट इसका क्या होगा आयोटा, इसका करना है मुझे मॉडुलस, मॉडुलस का स्क्वायर, मॉडुलस का स्क्वायर मतलब यहाँ पर बात करें आयोटा की पावर माइनस माइनस आयोटा लिखा है तो क्या होगा वन होगा, यस, और वन का स्क्वायर करेंगे तो वन ही आने वाला है, फाइनल आंसर मतलब वन आने वाला है। क्लियर, ये आपका आई थिंक क्लियर समझ में आ गया होगा किस तरह से करना है। ओके चलो नेक्स्ट यहाँ पर, नेक्स्ट आपका लिखा है express the following expression in the form of a plus iota b, a plus iota b के फॉर्म के अंदर मुझे इसको रिप्रेजेंट करना है।
ओके, करें इसको। देखिए सबसे पहले मैं बात करूं यहाँ पर, तो ऊपर देखिए आप यहाँ पर ऊपर आपके पास लग रहा है a प्लस बी और a माइनस बी। देखिए यहाँ पर three plus io, three plus iota five, then यहाँ पर three minus iota root five. तो ये लिखा है a plus B a minus B. A plus B और ए माइनस बी क्या होता है, ए स्क्वायर माइनस साइन के साथ बी स्क्वायर। क्लियर? ओके, नीचे आपके पास क्या लिखा हुआ है, नीचे आपको ए प्लस बी दिख रहा है, लेकिन यहाँ पर माइनस साइन ने काम गड़बड़ कर दिया है। माइनस साइन हो गया तो इसका मतलब एडिशन सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन जो भी करना है वो करना पड़ेगा। क्लियर? चले अब नेक्स्ट यहाँ पर कैसे करेंगे जरा देखें। तो यहाँ पर मैंने क्या लगाया, देखिए a plus B a minus B लगाया, तो यहाँ पर हो गया आपका थ्री का स्क्वायर, देन आपके पास आएगा minus sign, minus iota root five का होल स्क्वायर, तो यहाँ पर आएगा iota then root of five and इसका हो जाएगा यहाँ पर होल स्क्वायर। डिवाइड के अंदर मैं बात करता हूँ, डिवाइड के अंदर बात करूं तो इसको ओपन कर दीजिए, ओपन करें यहाँ पर रूट ऑफ थ्री, देन प्लस आपके पास हो गया रूट ऑफ आयोटा, देन आपके पास minus root of three, then minus minus हो गया plus, then root of two iota, root of two iota हो गया। क्लियर? थ्री का स्क्वायर कितना हो गया जरा बात करें तो थ्री का स्क्वायर हो गया आपके पास यहाँ पर नाइन, देन फाइव का रूट हो गया, स्क्वायर रूट ऑफ फाइव का स्क्वायर मतलब फाइव हो गया, iota square minus one, minus one and ये प्लस माइनस आ गए तो हो गया प्लस, देन आपके पास हो गया यहाँ पर फाइव। नीचे बात करता हूँ क्या बच्चा, देखिए ये आपके पास क्या है प्लस का और ये माइनस का, दोनों कैंसिल आउट, ये दोनों प्लस के हैं तो कर दें एडिशन, तो ये हो गया यहाँ पर टू रूट टू और क्या लगा दिया यहाँ पर iota, two root two iota. Okay, अब सर क्या कर सकते हैं, अब यहाँ पर बात करें तो ए प्लस आयोटा बी के अंदर अभी भी नहीं कन्वर्ट हुआ है, तो यहाँ पे बात करें तो ऊपर की तरफ क्या बन रहा है जरा देखें। ऊपर की तरफ मेरे पास यहाँ पर देखिए, यहाँ पर थ्री का स्क्वायर नाइन एंड फाइव यहाँ पे हो गया, then iota square minus one, then आपके पास फाइनल आंसर फाइव और नाइन हो गया आपके पास फोर्टीन, देन आपके पास बात करूँ two root two and then नीचे की तरफ बात करूँ आयोटा है। क्लियर? टू से यह कैंसिल आउट करो तो यह हो गया सेवन, यस आपके पास हो गया seven upon root two iota. एक तो नीचे रूट, दूसरा आयोटा, दोनों ही दोनों प्रॉब्लम, तो इस प्रॉब्लम को दूर करो। दूर करने के लिए क्या करें, रूट टू से मल्टीप्लाई, रूट टू से डिवाइड, आयोटा से मल्टीप्लाई, आयोटा से डिवाइड, तो फाइनल आंसर क्या आ रहा है जरा देखें, ये आ गया सेवन, देन आपके पास आ रहा है रूट टू, देन यहाँ पर आयोटा भी है, multiply root two iota, multiply और डिवाइड दोनों कीजिए, तो मल्टीप्लाई दोनों डिवाइड कर दिया। Clear? Root two and root two, two हो गया, तो ये टू हो गया, then iota and iota, iota square, iota square minus one, तो ये आपके पास फाइनल क्या आएगा minus seven root two iota upon क्या लिखेंगे यहाँ पर टू। यस, ये आपके पास ए प्लस बी आयोटा के अंदर है, बिल्कुल है, यस, ए की वैल्यू जीरो है यहाँ पर, और क्या चाहिए आपको यहाँ पर, क्लियर? ये आपके पास फाइनल आंसर। ओके, तो मैं फाइनल आंसर की बात करूँ तो क्या है आपके पास फाइनल आंसर, ये आपके पास इसका फाइनल आंसर। क्लियर? ओके, तो इस तरह से ये जो क्वेश्चन है वो यहाँ पे कंप्लीट हो रहे हैं। क्लियर? अब हम मिलेंगे हमारे अगले वीडियो लेक्चर के साथ, तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching this video.